देश अजाद कदोंदा होया आज किस मोड तेयान इखलोया तक्या हाल बड़ा दिल रोया अखियाने ता परना सी ओ एस अजादी लई क्यों पगत स्याँ फांसी चड़ना सी पुखे बाल करन मज दूरी रोटी डंगदी में लेना पूरी अजादी लई क्यों पगत स्याँ फांसी चड़ना सी ओ डबली करजे ले किरसानी छड़तुर चली बतन जवानी दसो किस कमदी कुरवानी जितके वीजे हरना सी इस अजादी लई क्यों वीरे आहा फांसी चड़ना सी नमस्कार मैं हूँ सुदीर जाखड और आप देख रहे हैं दा लोकल नियूज और जिस तरीके से आंदोलन सुलग रहा है ठीक उसी तरीके से ये हुक्का सुलग रहा है सुलगता हुक्का और सुलगता अंदोलन दोनों जो हैं स्वास्थे के लिए और सरकार के लिए हानी कारक होते हैं और हो भी सकते हैं क्योंकि हम मुझूद हैं दिल्ली के किसान अंदोलन में और टीकरी बाडर पर जो किसानों का जो बोर्डर सील है बोर्डर जाम है ठीक वही ह मुझूद है जहां किसान अंदोलन की हम हर खबर दिखा रहे हैं ऐसे में हुक्के पे चर्चा अगर नहीं की जाए तो ये दर्सकों के साथ बेमानी होगी हमारे साथ मुझूद हैं हर्याना के नोजवान इनसे हम जानेंगे कि कितने दिन से यहां डटे हैं कितने दिन और डट निकलेंगे रिजल्ट निकलेंगे सामाजिक तोर पर या अंदोलन का कितना असर होगा राजनेतिक माईने क्या होंगे तमाम बातों के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अभी जैसे मैंने कहा कि हम इनसे जानेंगे कि आंदोलन के लिए कितने दिन और यहां रुकने का आमादा है या फिर एक दो दिन में आपके सबर का बान तूट जाएगा आप घर चले जाएंगे या फिर मजबूती के साथ डटे रहेंगे वो मैं जानना जाएंगे जब तक यह तिनो काले कानून वापिस नहीं होगे हम घर नहीं जाएंगे हमारे पास सारी सुईदा है लंगर की चाहे पाणी गोस्से ओकका सिलेगरा चोबिगंट है यह संसदबावन में जाएगा ओकका यह दिल लिख अंधर जाएगा यह जैसे बोलरे ही ती सरकार की प्राली का दूमा आता है उसे जादा तो ओकका के साथ साथ होकके का दूमा भी महां पहुंच चुके आँए महांबे मैंने यह कहा कि कितने दिन आप यहां रुकने का ह।N ऑफिर लड़ाई लड़ेंगे ये पूछा है मैंने चे मिन ने तो कम से कम छे मिन लेकर आसन पानी जब तक मतलब ये तिनों काड़े कानून वापिस नहीं होगे साल की जगा सब्सक्व क्यों ये नमस लेकर नमस करक्त है, डॉक्टर दिलिबाग दढ़कने अपडाउन आपकी हो रही होंगी कि आपके नेता आपके हक में फैसला करेंगे या फिर सरकार का दबाव मानेगे बिलकुल नहीं हमारे नेता हमारे फैसला लेकर आएगा और सरकार को जुकना ही पड़ेगा जब तक हमें चाहे जितना मरजी टाइम लगे हम यहां बैठे हैं अच्छा सरकार कह रही है कि संसोधन थोड़ा बहुत वो जो हैं विचार कर रहे हैं और कर देंगे ऐसे में संसोधन जो कानून में होगा उससे सहमत रहेंगे आप या फिर क्या नाम पूरा जो क्रीशी बिल है वो वापिस होगा तभी मानेंगे बिलकुल जब त बैठे हैं जी तब ही तक रहेंगे जब तक मारा नहीं होगा नहीं माम यहीं बैठे हैं सालों दो सालों पांस सालों बच्चे आज आपके नेता सरकार से बात करने गए हुए हैं उनसे आपने क्या कहा था जाते वक्त कि आपके लिए क्या यहीं कहा था जी माम जब तक आप वो समाज जो भी अंदोलन करते हैं वो कहीं बार आंदोलन कारी जो लोग होते हैं वो अपने नेताओं पर दबाव बना देते हैं कि जी अब हम और हम रुक नहीं पाएंगे ऐसे में जैसे कैसे भी करके बीच बचाओगा रास्ता निकाल गे जो करना है कर लीजी क्या अब की फॉसे कज पाइंस अब अधिस अंधुलन की सबसे बड़ी सकस तो यह है कि पहले मंतरी इसलें यहले मिलने से मना कर दो किसानों से आज बार Kenway रही है चाहीं नहीं दे रहे हैं लेकिन हम अपने तेवर पर अड़े हुए हैं haven कर एचाहूँ माँ पी vilवापिस होगा जी किस चाहते जारे हैं कि Emerson सोजंद कर देंगे पहले बिल्कुल मना कर रहे थे आब वहीं जुकते जारे और वहीं जुकेंगे नेताओं को ड्रादहमका और प्रेसर बना कर या कुछ्छालत दे कर दबाया गया तो ऐसे में क्या करेंगे किसान अब वैसे होता है यह हमें मानना पड़े और बहुत दुर्वाग्यपूर्ण भी है लेकिन अब की बार ऐसा नहीं होगा सब को विश्वास है और ऐसा नहीं सर अब पोजिटिव सोच के चलनेंगे ना काफी पोजिटिव है जो अक्सर जो है नेग्टिवि हाया हर्याना से बहुत युवा भी आ रहे हैं हमारे बजूर्ग ताउ सारे आ रहे हैं तो और भी जो गरों में बैठे हैं हमारे नोजवान भाई हमारे नोजवान भाई जो गरों में बैठे हैं उनसे भी हम अपील यह करते हैं कि और भी अपने सारे साथी लेकर आएं यहा अब हुक्के को भी जो है वोसिंग मसीन की नाली लगा रखी है ताकि जादा उठना पड़े ना जुकना पड़े ना और बिल्कुल मजे से जो है बिना तकलीफ या बिना कुछ किये जो है हुक्का आसानी से पिया जाए ठीक कह रहा हूं जी बिल्कुल का कहना चाहेंगे नौजवानों को, देश की किसानों को, देश की सरकारों को, मैं नौजवानों को अर्याणावाले को यही बात कहना चाहताँ हूं इतने पकवाण पकवान जैसे क्या अबना हमी में किसी ऑनगी गी से देशी घी इसे पकवान बन रहे हैं बंदारी लग रहे हैं कि हमने även पकोडै नया हं हलवे बन रहे हैं पापडी बट रही है मुंपलियां बट रही है रस और जूस जो है यहां खीर बन रही है जी पूरी बढ़्डिया जैसे आचे खोपे दागेड का दूद की सुवीदा फूल है जी गजरगा लुआ बना लग रही है जी आपना देशिया लुआ बना लग रही है जी जिन्दाबार जिन्दाबार जी नमस्कार जी सराज ना बोल दे हरजीत हर्मन हरजीत हर्मन है पंजाबी सिंगर हैं हमारे साथ मौझूद हैं और इस वक्त जो हैं हर्याना के लोगों के साथ हर्याना के युवा किसानों के साथ और बुजर्गों के साथ ही बैटे हैं और मुझे लग रहा है कि आप पूरे दर्णा स्थल का जो है निरिक्सन कर रहे थे देख रहे थे घूम रहे थे कैसा लग रहा है नहीं हम साथ हैं आपके घूमनी रहे थे हम जब से गर्षी शुरू हुआ है किसानी का उसके साथ ही जुड़े हुए है आपको हर्याने वालों को देखके मुझे बहुत खोशी है कि मैं आपके पास दो मिट बैठों अभी युवा बता रहे थे कि सांदोलन की वज़े से हर्याना और पंजाब की जो है बाहिचारा और उनकी एकता जो है बहुत ज्यादा बढ़ेगी सांदोलन से आप कैसे देखते हैं पूरे के पूरे इंडिया की ही आपसमें सांज है कोई किसी धर्म का हो किसी प्रांत का हो किसी जात का हो मगले तो प्लिटिकल लोग है जो इनको तोड़ देते हैं अब पता जला हर्याना आपके सांद आपको जब जरूरत पड़ेगी तो पंजाब को वाज मार देना तो अधे बूल पे आपके पास है जो है एक दूसरे का किसी ग्रांत का हो तो भी वी पड़ान से जल्दी से जल्दी शामल हो की सरकारों से क्या कहना चाहेंगे सरकारों को यहीं देखते हैं से सतर साल हो गया कितने हो गया जाद हुए बिस्कारों को यह कह फार कि आपने बहुत सारे सेक्टर पर पहले ही कभजा कर लिया है अब जो आपका पहला पड़ा है बो द्रवेश लोगों के साथ पढ़ गया जो मिट्टी में मिट्टी होकर देश का नाज का पेट भरते हैं जनके बैंक बैलेंस भी काम ही होगे मेरे ख्याल में प्यानती कि आप आज देने का तो वही देखते हैं भी कितना रह गया कितना है जब ऐसे लोगों के साथ पला पढ़ता है तो परमात्मा उनके साथ होता है महांधार लोगों के ये मूर्चा आप और मेंजा पंजाब या दूसरे कसानी आपके साथ परमात्मा भी आपको संपोर्ट कर रहा है क nosi कि ये लडाई सच की है अच्छा ऐसे में ये देखना काफी दिल्चस्प है कि जहां पंजाब के खिलाडी और जितने भी सिंगर हैं कलाकार हैं वो बिल्कुल दिल से यहां समर्तन देते दिखाई दे रहे हैं कि दिखाई नहीं दे चुके हैं सभी कोई भी नहीं है पंजाब कालाकर वो तो आकर बैठती है वहां धन्य में हम भी बैठे आप कल के आया हूं है पहले मैं आप वहां से गया साबके तिकड़ी बॉर्डर क्णवरी के रास्ते से वहां गया मैं 2521 को उससे पहले भी मौका मिल होया आज किस मोड तेया निख लोया तक्या हाल बड़ा दिल रोया अखिया नेता परना सी ओ एस अजादी लही क्यों पगत स्यांपांसी चड़ना सी पुखे बाल करन मजदूरी रोटी डंक दी में लेना पूरी बेवास बाल करन मजदूरी जिन्ना ने लिखना पड़ना सी एस जादी लही क्यों पगत स्यांपांसी चड़ना सी दबली करजे ने किरसानी छड़त और चली बतन जवानी दसो किस कम दी कुरवानी जित के वीजे हरना सी एस अजादी लही क्यों वीरे आप फांसी चड़ना सी बहुत बहुत यह देखिए पंजाबी सिंगर है हरजीत अर्मन आपके चैनल से माधी है चैनल के माधी हैं हमसे सवी हर्यान भी भाई हैं जो जो अभी घर से नहीं निकला है प्लीज निकलाओ अगर यह जंग हम हार गए तो मुड़के दुबारा हमें लड़ने का मोगा भी धाई नहीं मिलेगा है हाँ है किया और यहां इन्हों ने किसानों के लिए बिल्कुल खुलकर समर्थन किया है और कहा है कि निश्ची तोर पर यह जीतेंगी और दिल से इनका समर्थन करते हैं तमाम ऐसे किसानों की खबरों से संब डिट पाने के लिए बने रहें द dependence सांट झाल झाल